Hello Guys, Welcome to my new blog तो आज हम जा रहे हैं to library तो आपको दिखाएंगे पुरा library का internal view और internal से मत अंदर से कैसे लखते है library और किस तर से बच्चे बहां पर पढ़ते हैं तो आज आज आपको पूरा दिखाएंगे का रास्ता कहां से कहां तक जाता है तो आपको दिखाएंगे तो चलिए चलते हैं सामने हमारे boys hostel दिखेने सुन्दर लग रहे हैं आपके ultimate view library scene कभी मस्त लगता है अभी चलते हैं लाइडरी के अंदर in the open dried out tears of sorrow lacking all emotion staring down the barrel waiting for the final gates to open to a new tomorrow अब प्रूर सा मेर में पड़ले तो यहाँ पे यहां पे अंदर मतलब अपने नहीं लेकर जा सकते तो यहां पर रख देते हैं ठंड ज्यादा थी तो सोचा के कि उना अमर जी के साथ चाय की चुस्किया लिए जाएं तो उन्होंने जिरे चाय वगार पी निचे ठाक उठाबा में कितना अल्टिमेट व्यू है निचे लिकी होस्टल से बात उनों के ऊपर डेली में यह दिखा रहा हूं यह आपको बट इतना ब्यूटिफूड होता है कि क्या ही बताओं अभी थोट देमें आपको इसका में टाइम लैप्स दिखाता हूं फिर देखना है कि कि यह है दो यह आ कि सामने एक छोटा सा गार्डन बहुत नाई है यह ओके है यह पर फॉंटेंज आपको दिखा रहे समये फॉंटेंज जब इसमें लाइटेंव गेरा जलती है पानी छोड़ते हैं तो बहुत ब्यूटिफूल लगता है तो बहुत बिऴ्यूटिफू और यहां पर बैठ किया मतलब अपना पढ़ा है वेराई भी कर सकते हो और यह है HPU का 24 जेक्शन ये दिन रात खुला रहता है आप यहां पर 24 इंटो 7 पढ़ सकते हैं आपना पूरा दिन अभी शाम के लग बग साड़े साथ हो गया है अब देखते हैं आगे जाके की मतलब मुसम तो बहुत ही गंदा है इस ताइम इस ताम रहे समरेड का बहुत मतलब ठंड भी काफी ज्याद हो रखी है ओपर से बारिष का मुसम बहुत ही गो रहा हर जगा तो बारिष न लगया रास्ते में आपको पूरा दिखाया अंदर से फोन नहीं होता है और मैंने चुपा कर दिखा दिया आपको कि लाइबरेरी के अंदर से किस तरह से मतलब बच्चे पढ़ते हैं क्या महौल है वह लाइबरेरी तो एच्पर की जान है ओके हलो तो गाइज य अपने वीडियो को जरूर एंजोई किया होगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करें शेर करें और चैनल को क्या करें सब्सक्राइब ओके बाई